Hello Friends! Welcome to Channel Study Guide तो दोस्तो चैनल Study Guide में फिर आप सभी का एकवागत है दोस्तो हम General Engineering RRB CBT-2 के लिए IT Literacy करा रहे थे ठीक है? तो General Engineering में syllabus में जो है, यह हम फिर दिखा रहा है हर एक वीडियो में यह दिखाता जाता है क्योंकि यह आपका पुरा syllabus है, General Engineering जो बहुत important है और 25-30 marks इससे आने वाला है ठीक है तो इसमें हम already complete कर चुके है liver and simple machine चाहमरा चल रहा है IT literacy इसके बाद safety या तो environment कुछ हम कर देंगे इसके बाद हम ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके ऊपर जल्दी से जल्दी इसलिए इसको खतम कर देंगे ठीक है तो यह सब basic ची अब शाक्षर है या नहीं ठीक है तो उसी तरह आपको क्या पता है basic कुछ चीज के बारे में वही हम सिव IT literacy में देखेंगे आज का यह चोटा class रहेगा इस चोटा class में हम आज जानेंगे बहुत सरा जो cabinet के port होता है उस port की थोड़ा details जानेंगे थोड़ा details बहुत ज्यादा port USB port का पुरा नाम क्या है universal serial bus port ठीक है universal serial bus यह क्या करता है इट अलाव तो कनेक्ट एनी external device like printer scanner keyboard anything you can connect it to the directly okay keyboard और mouse connector ठीक है पुरा ने जमाने में ठीक है अभी भी वह रहता है जो motherbird का slot है उसमें रहता है तो उसको हम PS by 2 connector कहते है ठीक है उस connector को हम PS by 2 connector कहते है और उसके द्वारा mouse और keyboard यह दोनों ही connect होता था ठीक है तो दोनों एक ही तरफ दिखते थे लेकिन they look look same but they are different actually they are not interchangeable okay कि आप mouse को keyboard के लगा दो keyboard को mouse ला यह होता नहीं इसका shape क्या था इसका shape था round connection with flat side ठीक है उसका round connection था और एक side चुड़ा करके flat हुआ करता था और the keyboard connector comes first first जो आता था वो keyboard connector होता था ठीक है इसके बाद monitor connector आप लोगों को मालूम है monitor connector 15 pin female connector में उसमें 15 hole है आप गिन सकते है 15 hole है और monitor के monitor के साथ 15 pin male jack आता है ठीक है वो male jack female jack में अब connect कर दो तो आप monitor के द्वारा आपका computer का डिस्पले आप देखोगे ठीक है monitor connector 15 pin पेल का network connector में ज्यादा दर हम यूज करते हैं land port ठीक है local area port वो क्या है एक ethernet socket है ठीक है वो एक ethernet socket है तो वो किसी switch हो या तो किसी router के साथ आप connect कर सकते हो ठीक है next इसके बात जो आता है communication port ठीक है communication port क्या होता है communication port होता है जो computer कुछ external device के साथ talking करें मतलब external device के साथ connect करें खुद को वही communication port कहता है और communication port रहता है motherboard का slot में ही नीचे रहता है जो आपका monitor का port है उसके नीचे रहता है और वह भी nine port male connector है उपर में नहीं नीचे male connector है देख जाएगा इसके अलावे भी रहता है parallel port parallel port होता है बरलंबा करके इसमें 25 port होता है female connector ठीक है female connector तार समझी सकते हो ठीक है इसको printer का port भी कहद लाता था क्यूंकि printer को जो jack था पूराना दिनों में वो ज्याक यहाँ पर आता था ठीक है तो 25 point female port connector इसमें भी आता है mother would का slot पर और क्या आता है गेंस्टिक पोर्ट ठीक मतलब क्या होता है 15 जाइस को सब क्राइक कर डो इसाथ हम गेंस्टिक क्येता है ठीकियर इसके अलब आता है परीटर के बंटर कंवल उसमें जाएगा वह 25 यह में इस में आईगा ठीकी वह प्रिंटर कोust करेगा लेंकिन अब नुह वाला ज hour प्रिंटर आता है वूसर दिस्भी diff चनेक्टर नाता है इसनले हम बता रहे हैं और और कि ठीक है, 3.5 mm का जो jack जाता है, वो sound cable में जाता है, तीनों रहता है, बैसी computer का जो चीज, ये class थोड़ा छोटा रहेगा, इसके बाद हम architecture, ठीक है, computer का architecture, मतलब हमने discuss किया थे क्या, motherwood का discuss किये थे, bus cable का discuss किये थे, processor के discuss किये थे, वो किस तरह से, किस तरह से combine करके काम करता है, य जल्दी से जल्दी वो class आ जायेगा आपके सामने, तो दिखते रहेए channel study guide, और update रहने के लिए channel study guide को subscribe करिए, और bell icon press कीजिए, thank you